मैंने ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा किस तरह गुजारा है कि मैं सुबह के वक्त में जॉब करती थी, दोपहर में अपने घर को देखती, कुछ काम मैं घर का सुबह जाने से पहले करती, अर्ली मॉर्निंग उठती, जाने से पहले मैं सब कुछ अपना हर चीज़ घर को पूरी तरह देख लेती कि कहाँ क्या चीज़ चाहिए, और कुकिंग सब खुद करती थी, हार्डली कोई सर्वेंट साथ होता था। वॉशिंग के लिए दिन मुकर्रर है, कुकिंग के लिए टाइम मुकर्रर है, इसी तरह बाकी कामों के लिए वक्त मुकर्रर किया हुआ है। दोपहर में आके कुकिंग भी की, खिलाया पिलाया भी, खुद भी बैठे, फिर उसके बाद थोड़ा सा कैलूला किया, और तकरीबन डेली बगैर किसी नागे हर आफ्टरनून में शाम में एक घंटा डेढ़ घंटा दर्स के लिए भी निकले। और उस वक्त कोई अलहुदा नहीं था, कोई इदारा नहीं था, कुछ नहीं, बस कभी किसी के घर में, कभी किसी क्लब में, कभी किसी जगह, कभी किसी जगह। और कई साल तक, आठ दस साल तक मेरी ये रूटीन चलती रही इसी तरह। और अल्हम्दुलिल्लाह, और उसके बाद ये कि शाम के बाद फिर घर पे आके कुछ घर को देखा, कुछ बच्चों के होमवर्क और उनके साथ, चूँकि बेटियां थी मेरी, इन तीनों को मैं साथ रखती थी, दर्स पे साथ लेके जाती थी, ये वहाँ कुछ खेलें, कुछ सुने, कुछ लोगों से मिलें जुलें, तो इससे भी इनको ये फ़ायदा होता था कि वो उसी तरह का एक माहौल देखते थे, और तरबियत में भी एक अच्छा असर पड़ता रहा साथ साथ। और यह है कि फिर रात को अपना यूनिवर्सिटी का जैसे कुछ सुबह पढ़ाना है उसको देखा किया, और इतवार के दिन रिश्तेदारों से मिलने के लिए और लोगों के लिए, मेहमानों के आने जाने के लिए। और इस तरह अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह की मसरूफियत के बावजूद, यानी मैंने अपने मास्टर्स के ख़त्म होने के अगले ही दिन से, यानी जिस दिन मेरा रिज़ल्ट आउट हुआ, नेक्स्ट डे मेरा इंटरव्यू था और उसमें मेरी सिलेक्शन हुई। थोड़ा सा बीच में मुझे चांस मिला, उसके बाद जो मैंने जॉब शुरू की है तो मुसलसल जॉब की या फिर पढ़ा है। इसी तरह जब मैं पढ़ रही थी पीएचडी के दौरान, मैं रोज़ दर्स नहीं देती थी क्योंकि मुझे पढ़ना था, मेरे उस्ताद की तरफ से मुझे इजाज़त नहीं थी कुछ और करने की। ज़ाहिर है कि उस्ताद जो मशवरा देता है वो खुलूस के साथ देता है, बाज़ औक़ात हम खुद वो नहीं सोच सकते। तो उन्होंने मुझे मशवरा दिया कि हफ्ते में बस एक दिन तुम्हें छुट्टी है, उस दिन तुम कुछ कर लो और बाकी तुमको पढ़ना है, दर्स नहीं देने, इसलिए कि अभी तुम खुद पुख्ता हो। तो बहरहाल उसका ये फ़ायदा हुआ कि भरपूर तरीके से पढ़ा और सिर्फ संडे को मैं दर्स दिया करती। उस एक दिन में अल्लाह ने इतनी बरकत डाली कि उन चार सालों में जब मैं पढ़ रही थी तो उस दौरान भी एक तो अपना सिलसिला नहीं टूटा और दूसरे ये कि लोगों को एक माहौल मिला जिसकी वजह से मुझे खुद एक अच्छा माहौल मिल गया। क्योंकि ये आता ना, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो वो तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हारे कदम जमा देगा। वरना इंसान का खुद भी दीन पे कायम रहना बहुत मुश्किल हो जाता है। अगर आप कोई ऐसी मसरूफियत नहीं रखते, चाहे थोड़ी चाहे ज़्यादा, तो खुद भी आप दीन पे कायम नहीं रह सकते, फिसल के वापस जाएंगे।
क्योंकि एक ऐसा सफ़र है ना कि जद्दोजहद और मुशक्क़त से आप कदम कदम ऊपर रखते हैं। अगर आप ऊपर नहीं रखेंगे, रुक जाएँगे तो रुके नहीं रह सकते, आपको वापस आना पड़ेगा। और जब कदम कदम भी चलते रहोगे, इंच इंच भी आगे बढ़ते रहोगे तो अल्लाह ताला थामता रहेगा और जाते रहोगे ऊपर, पुख्तगी आती रहेगी। और ये वाहिद ज़रिया है कि युसब्बित अक़दामकुम, अपनी इसलाह होती रहती। आप अपने दिन की बुनियाद पर ख़ुद को, वीकली अपने आप को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, महीने में देख लें, साल में देख लें। फिर इसी तरह ये कि जब छुट्टियाँ आ जाएँ तो छुट्टियों में ज़रूर कोई ना कोई एक्स्ट्रा प्रोग्राम। तो आप में से कभी कोई भूल के भी ये ना कहे, शगलतना अमवालुना व अहलूना फस्तगफिर लना। ईमान वाले ना तो घर और माल छोड़ते हैं कि वो कहें जी हमें जॉब नहीं करनी, हमें काम नहीं करना, और ना ही ये कहते हैं कि हमें शादी नहीं करनी ताकि घर के झमेले ना हो। नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मोतदिल ज़िंदगी हमें सिखाई। शादी भी करो, काम भी करो और दीन के लिए भी वक्त निकालो, एतदाल के साथ, अपने हालात के मुताबिक। किसी के लिए थोड़ा टाइम हो सकता है, किसी को ज़्यादा मिल जाता है। फिर जो जो हालात बदलते जाते हैं, इंसान तरीक़ेकार को तब्दील कर सकता है। एक वक्त होता है कि जब आपको कोई सपोर्ट नहीं होती, कोई मदद नहीं होती, फिर अल्लाह ताला इसी रास्ते में मददगार भी देता जाता है। फिर बहुत से ऐसे लोग साथ मिल जाते हैं जो आपके बहुत से काम, आपकी बहुत सी जिम्मेदारियाँ बांट लेते हैं। इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, जब आप आगे बढ़ते हैं फिर उसकी मदद आने लगती, फिर काम के मवाक़े भी बढ़ने लगते हैं, मददगार भी बढ़ने लगते हैं, सपोर्ट भी बढ़ने लगती है, दुआएँ करने वाले बढ़ने लगते हैं। यानी फिर वो एक नेकी दूसरी नेकी को साथ रास्ता देती है।